Okay students, so now let's start solving practice sheet. Practice sheet में क्वेश्चन नंबर वन, रिक्त स्थान की पूर्ति करो। मतलब आपको यहाँ पर मिसिंग लेटर्स दिए हैं, वर्णमाला है, उसके कुछ लेटर्स है जो मिसिंग है, वो हमें फिनिश करने। ओके, मैं लिख रही हूँ, आप भी मेरे बाद में लिखते जाना। जे देखो, फर्स्ट वन त, त के नीचे कौन सी मात्रा है? उ की, तो तू, तू के बाद त के बाद क्या आता है? थ, तो तू के बाद थू, फिर दू, धू, नू, पू, फू। Done. Same way second one, कई, खई, गई, गई, ऐसे। ओके, मैं लिख रही हूँ, आप लोग भी मेरे साथ साथ लिख लो। देखो मैंने ये लिखा है, आपको भी इस तरह से पूरी वर्णमाला फिनिश करनी। Okay, then question number two, चित्र देखकर शब्द लिखिए। मतलब कि जो भी पिक्चर्स दिख रहे हैं उनके आपको नाम बताने हैं, वो नाम आपको यहाँ पर लिखने हैं। देखो फर्स्ट क्या है? गिलास, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? गिलास। उसके बाद गुड़िया, बेलन, साइकिल, थैला, गाजर, गुलाब, तारा, चाकू और नैन। जैसा कि मैंने आपको रिवीजन के ऑनलाइन क्लास में बताया था कि नैन को हम आँख भी कह सकते हैं, पर क्योंकि हमने आँख के साथ लगने वाली चंद्र बिंदु को नहीं सीखा है, इसलिए अभी हम क्या लगाएंगे? नैन। ओके, जब हम चंद्र बिंदु सीख लेंगे तब हम आँख और नैन दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। ओके, यहाँ पर मैं सारे शब्दों, सॉरी सारे पिक्चर्स के नाम लिख रही हूँ, आप लोग भी अपनी प्रैक्टिस शीट में लिख लेना। ओके, देखिए मैंने आपको दिख रहा है ना आपको कि यहाँ पर मैंने सारे चित्रों के नाम लिख दिए। एक ही चीज़ हमें याद रखनी है कि हिंदी है तो हम लाइन के नीचे लटकते लटकते लिखेंगे। ओके, सो आपको सारे पिक्चर्स के नाम लिख रहे हैं, लिख लेने हैं। ओके, जैसे ये फिनिश हो जाए then question number three. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री में फिल इन the blanks मतलब वाक्य पूरे कीजिए। अब जब भी हम एग्जाम में या नोटबुक सॉरी हमारी टेक्स्ट बुक में जब भी हम फिलिंग the blanks लिखेंगे तब हमें एक बात का ध्यान रखना है कि ब्लैंक के साथ जो ब्रैकेट दिया है उसमें से करेक्ट आंसर के ऊपर पहले टिक लगाएंगे, उसके बाद हम ब्लैंक में आंसर लिखेंगे। ओके, जैसे कि मैं आपको फर्स्ट वन सॉल्व करके दिखा रही हूँ। चलो, देखो, कमला डैश पहन, कमला डैश पहन। ऑप्शन है माला और ताला। आंसर बताओ, कमला को क्या पहनना है? माला। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले माला के ऊपर टिक लगाएंगे, उसके बाद हम माला यहाँ पर ब्लैंक में लिखेंगे। समझ आया आपको? ऐसा क्यों करेंगे? क्योंकि अगर कभी-कभी ये होता है कि हमसे देखने में मिस्टेक हो जाए, तो हमने अगर सही टिक लगाया हुआ है तो हमारा आंसर कभी ब्लैंक में गलत नहीं जाएगा। ओके, उस तरह से मैं सारे आंसर्स लिख देती हूँ, फिर आपको सॉल्व करवा रही हूँ। ओके, आपको भी आंसर्स लिखने हैं। देखिए, मैंने यहाँ पर आपको दिख रहा है सारे आंसर्स लिखे और वही सारे आंसर्स टिक भी किए। अब मैं आपको one by one blank solve करवा रही हूँ। Okay, first one, Kamla dash पहन। ऑप्शन है माला और ताला। कमला क्या पहनेगी? माला। ओके, फर्स्ट टिक लगाओ, उसके बाद आपको ब्लैंक में उसका आंसर लिखना है। Then second one, मधु की बहन डैश आई। मधु की बहन का नाम क्या था? ऑप्शंस कमला और सुमन। तो हमने क्या किया, सुमन पर टिक लगाया और आंसर भी सुमन लिखा है। थर्ड वन, चिड़िया डैश लाई। चिड़िया क्या लाई थी? तिनका और गाजर। क्या लाई थी चिड़िया? तिनका। चलिए राइट डाउन तिनका। Then साजन डैश बजा। साजन क्या बजाएगा? ऑप्शन है तबला और माला। Yes, tabla, write down tabla. Then बाघ डैश लाया। बाघ क्या लाया था? थाली की मिठाई। तो बाघ मिठाई लाया था। राइट डाउन मिठाई। उसके बाद डैश पके केले लाई। कौन पके केले लाई? मधु और Reshma. Answer is Reshma. Write down Reshma. Dash ने चित्र लिए। किसने चित्र लिए? कविता और वैभव। यस, वैभव ने। हरा भरा डैश था। हरा भरा क्या था? वृक्ष। एंड लास्ट वन, डैश गुड़िया लाई। कौन गुड़िया लाई थी? सुमन। यस, लिख दो आंसर सुमन। चलिए यहाँ तक डन। Then आता है क्वेश्चन नंबर फोर, सही उत्तर चुनकर निशान लगाइए। मतलब क्वेश्चन है उसके नीचे दो ऑप्शंस है, जो करेक्ट ऑप्शन है उसके ऊपर आपको राइट का टिक लगाना है। अंडरस्टूड? मैं एक एक क्वेश्चन सॉल्व करवाते जा रही हूँ, आप लोग भी अपनी प्रैक्टिस शीट में आंसर्स टिक करते जाना। फर्स्ट वन, क्या निकल आया?
ऑप्शंस दिन, आकाश। सोचो क्या निकल आया था? दिन निकल आया था कि आकाश निकल आया था? यस, आंसर is दिन। तो आपको दिन के ऊपर ऐसे टिक लगा देना है। Okay, then question number two, आसमान पर क्या छाया? आसमान पर क्या छाया? नाव, बादल। आसमान पर क्या छाया? बादल। टिक लगा दो। क्वेश्चन नंबर थ्री, किसकी शादी थी? क्वेश्चन is किसकी शादी थी? किसकी शादी थी? बकरी और चीता। यस, बकरी पर टिक लगाओ। Then next question, चूहे का नाम क्या था? ऑप्शंस भालू, कालू। बताओ चूहे का नाम क्या था? यस, कालू, टिक लगाओ। नेक्स्ट, कौन बढ़िया तैराक था? ऑप्शन है नैना, कैलाश। कौन बढ़िया तैराक तैराक था? कैलाश। नेक्स्ट वन, मुकुट कैसा था? मुकुट कैसा था? इसमें तो ऑप्शन की भी जरूरत नहीं है। कैसा था? सुनहरा। Then रमेश किसके पेड़ पर चढ़ा? रमेश किसके पेड़ पर चढ़ा था? सेब के जामुन? यस, जामुन। नेक्स्ट, वैभव ने कहाँ के चित्र लिए? वैभव ने कहाँ के चित्र लिए? ऑप्शन है नैनीताल के, शेर के। कहाँ के लिए? नैनीताल के। नेक्स्ट, रिमझिम क्या आ गई? रिमझिम क्या आती है? यस, बारिश। एंड लास्ट वन, चीड़ा क्या लाया? चीड़ा क्या लाया था? किशमिश या घास? यस, घास। तो इन सारे क्वेश्चन के करेक्ट आंसर को आपको टिक लगा देना है। ओके, अब तक हमने चार क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए। नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव, सही या गलत का निशान लगाइए, मतलब ट्रू और फॉल्स। जो करेक्ट है उसके सामने राइट और जो रॉन्ग है उसके सामने रॉन्ग। ओके, फटाफट से कर लेंगे। चलो, रिमझिम रिमझिम रात आई। रिमझिम रिमझिम क्या आती है? रात आती है? नो। क्या आता है? बारिश। तो ये क्या होगा? रॉन्ग।
उसके बाद रेशमा पके सेब लाई। रेशमा पके सेब लाई थी? नो। तो क्या लाई थी? केले। यस, तो ये वाला भी रॉन्ग। उसके बाद चूहे का नाम शेरू था। चूहे का नाम क्या था? कालू। तो ये वाला भी रॉन्ग। उसके बाद बकरी की शादी थी। शादी बकरी की थी? यस, तो राइट। बाघिन काली साड़ी पहनकर आई। बाघिन काली साड़ी पहनकर आई थी? नो। वो कैसी साड़ी पहनकर आई थी? नीली। तो आंसर is wrong. मुकुट सुनहरा था। मुकुट कैसा था? यस, सुनहरा था, तो right. And last one, Vaibhav झील में गिर पड़ा। वैभव झील में गिर गया था? यस, तो answer is right. So easy, फटाफट से कर लो चलो। Okay, so now let's start with question number six. सही शब्द पर गोला बनाइए। मतलब हमने जैसे ऑनलाइन सेशन में भी सीखा था कि यहाँ पर आपको दो शब्द दिए हैं, उसमें जिस उसमें से जो सही वाला है उसके ऊपर आपको सर्कल करना है। मैं अभी अंडरलाइन कर रही हूँ क्योंकि वो अगर अदरवाइज है ना वो आपको वीडियो में ठीक से दिखेगा नहीं, आप सर्कल कर देना। ओके, चलिए फर्स्ट वन, भालू, भलू। Which one is right? Right कौन सा होता है? भालू। तो हम क्या करेंगे, ऐसे सर्कल करेंगे उसके ऊपर। Then second one, तरेह, तेरह। Which one is correct? Yes, तेरह, सर्कल कर दीजिए। थर्ड वन, मिठाई एंड मिठाई। करेक्ट कौन सा है? यस, चलिए सर्कल कर दीजिए फटाफट। Then आता है पीसा, पैसा। देखिए यहाँ प के ऊपर दो स्लांटिंग लाइन है तो वो कौन सी मात्रा हुई? ऐ की मात्रा। तो राइट वाला कौन सा है? पैसा। उसके बाद ठेला, ठला। करेक्ट कौन सा है? ठेला। ठ के ऊपर कितने स्लांटिंग लाइन है? एक। तो वो कौन सी मात्रा है? एक ही मात्रा, ठेला।
Then चिड़िया और चिड़िया, which one is right? Yes, first one circle कर दो, एकदम इजी है ये तो, फटाफट हो जाएगा। उसके बाद से फ द, सफेद, सफेद यानी वाइट कलर, कौन सा राइट है? सेकेंड वन। Then घास और गास, जो ग्रास होती है, जो घास होती है उसे घास कहते हैं, घास नहीं कहते। उसके बाद तलाब, तालाब, राइट कौन सा है? यस। एंड लास्ट वन खेल, खल, राइट वन कौन सा है? खेल। डन। ये सारे वर्ड्स में जो करेक्ट वन है उसके ऊपर सर्कल कर दो। नाउ क्वेश्चन नंबर सेवन, चित्र देखकर एक और नाम लिखिए। जैसे कि हमने सॉल्व किया था कि यहाँ पिक्चर्स दिए हैं और पिक्चर के पास में उनके एक नाम दिए हुए, हमें क्या करना है? दूसरा नाम लिखना है। जैसे कि तिनका, तिनका का दूसरा नाम हमने ऋषि की मात्रा में सीखा था, क्या होता है? तृण। यस, राइट डाउन तृण। त के नीचे री की मात्रा और ण, तृण। Then पेड़, पेड़ को दूसरे शब्दों में क्या कहते हैं? उसका दूसरा नाम क्या है? वृक्ष। राइट डाउन वृक्ष। उसके बाद हिरन, हिरन का दूसरा नाम मृग। Very good. And last one किसान, किसान का दूसरा नाम कृषक। राइट डाउन कृषक। क को लगी री की मात्रा, श और क। डन। अब क्वेश्चन नंबर एट, उसमें आपको क्या करना है पता है? पहले यहाँ क्वेश्चन के पास में लिख दो एच डब्ल्यू। क्यों? क्योंकि ये तो बहुत इजी वाला है, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी, फिर आपको ये पूरा होमवर्क में करना है, अपने आप करना है। ओके, देखो क्वेश्चन नंबर एट में क्या लिखा है? छोटी ई, बड़ी ई तथा छोटा ऊ बड़ा ऊ तथा ए और ऐ की मात्रा वाले शब्दों को अलग करके लिखिए। मतलब यहाँ पर आपको ये शब्द दिए हैं, आपको इन शब्दों को अलग करना है। कैसे अलग करोगे? जिनमें छोटी ई है वो छोटी ई के नीचे और जिनमें बड़ी ई है वो बड़ी ई के नीचे। तो आप क्या करोगे पता है? पहले देखो कविता, छोटी ई की मात्रा है इसमें, यस, तो उसके नीचे अंडरलाइन कर दो। फिर दानी, दानी में छोटी ई है, नहीं है तो वो छोड़ दो। फिर नदिया, नदिया में छोटी ई है, यस, तो वो अंडरलाइन कर दो। फिर निशी, निशी में छोटी ई है, यस, तो उसे भी अंडरलाइन कर दो। नमी में छोटी ई है, नहीं है तो वो स्किप कर दो अभी। फिर मीठी, उसमें है छोटी ई, नो, स्किप कर दो। फिर बिल, अब बिल, बिल में छोटी ई है, यस, तो उसके नीचे अंडरलाइन। फिर भीड़, भीड़ में छोटी ई है, नो, तो उसमें अंडरलाइन नहीं करेंगे। उसके बाद है निधि, निधि में छोटी ई है, यस, तो उसके नीचे भी underline. And last one Gita, Gita में छोटी ई है, नहीं है। तो अब हमें क्या करना है पता है? हमने जिन जिन शब्दों में छोटी ई की मात्रा है उसके नीचे अंडरलाइन कर दी, तो वो अंडरलाइन वाले शब्द कहाँ लिखेंगे? छोटी ई के नीचे। देखो ऐसे कविता, फिर नदिया, ऐसे जिसमें छोटी ई की मात्रा थी जो हमने अंडरलाइन किया है वो छोटी ई के नीचे लिख देना है, और जो बाकी बच गए वो कहाँ आएँगे? बड़ी ई में। समझ आया? आपको ऐसे अलग अलग करके लिखना है, ये आपका होमवर्क है। उसी तरह आपको इन शब्दों में से छोटा ऊ और बड़ा ऊ को अलग करके लिखना है। जैसे कि जितने में छोटा ऊ है पहले सबके सबके नीचे अंडरलाइन कर दो। उसके बाद क्या करो, एक साथ सारे, देखो मैंने अंडरलाइन किए वो सारे कौन सी मात्रा वाले हैं? छोटे ऊ की मात्रा वाले, तो वो छोटे ऊ के नीचे लिखेंगे। और बिना अंडरलाइन किए हुए शब्द कहाँ लिखेंगे? बड़े ऊ के नीचे। है ना इजी, ये तो आप अपने आप कर सकते हो। उसी तरह पे एक की मात्रा और ऐ की मात्रा, ए और ऐ को डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे, अलग कैसे करेंगे? अगर ऊपर एक स्लैंटिंग लाइन है तो वो ए है, अगर दो स्लैंटिंग लाइन है तो आई है। इसमें भी ऐसा ही करो, पहले एक मात्रा वाले शब्दों के ऊपर नीचे अंडरलाइन कर दो, उसके बाद उसे कहाँ लिखेंगे हम? ए के नीचे, और जो बाकी बच गए वो कहाँ लिखेंगे? ऐ के नीचे। तो ये तीनों मात्रा के शब्दों को अलग करके लिखना है, वो आपका होमवर्क है। ओके, ये आपको घर पे फिनिश कर लेना है। Then आता है क्वेश्चन नंबर नाइन, वर्णों को सही क्रम में लगाकर चित्रों के नाम लिखिए। जैसा मैंने बोला था आपको कि यहाँ पिक्चर दिए है, पिक्चर के पास में उसके नाम भी है, पर क्या हुआ है उसके नाम उल्टे सुलटे हो गए। जैसे कि ये थैला है पर यहाँ उल्टा लिख दिया है ला थई, तो हम क्या करेंगे उसको सीधा करके ऐसे लिख देंगे थैला।
चलो लिखो। फिर उसके नीचे क्या है ये? चिड़िया, तो राइट डाउन चिड़िया। ये तो बहुत इजी है, गाड़ी। फिर ये क्या है? टेबल। पर टेबल तो इंग्लिश में कहते हैं, हिंदी में क्या कहते हैं? मेज। राइट डाउन मेज। एंड लास्ट वन, ये क्या है? मुकुट। Done. Now let's move to question number ten. चित्र देखकर रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। मतलब यहाँ पर पिक्चर दिया है, हेल्पिंग बॉक्स दिया है, उनकी मदद से आपको ये ब्लैंक्स को फिल करना है। देखो पिक्चर किसका है? टमाटर का। तो फर्स्ट ब्लैंक का आंसर तो ऐसे ही मिल गया, यह डैश है, यह क्या है? टमाटर। आपको क्या करना है, जब भी आंसर आप हेल्पिंग बॉक्स में से सिलेक्ट करो ना, उसके ऊपर ऐसे टिक लगा देना है। क्यों? ताकि हम कंफ्यूजन ना हो। टमाटर लिख दो फर्स्ट वन में, हो गया। Then second one, टमाटर का रंग डैश होता है। टमाटर का रंग कैसा होता है? ढूंढो आंसर्स, देखो हेल्पिंग बॉक्स में। गोल, पौधे, लाल, बीज और खट्टा मीठा। तो आंसर क्या आएगा? लाल। ऐसे टिक लगाओ और यहाँ पर लिख दो लाल। टमाटर का आकार डैश होता है। टमाटर का आकार, आकार मतलब शेप। टमाटर का शेप कौन सा होता है? देखो हेल्पिंग बॉक्स में जो वर्ड्स बचे उनको हमें चेक करना है। गोल, पौधे, बीज और खट्टा मीठा। टमाटर का आकार कैसा होता है? गोल। लिख दो यहाँ पर गोल। टमाटर का स्वाद डैश होता है। टमाटर का स्वाद कैसा होता है? खट्टा मीठा। टिक करो और लिखो। नेक्स्ट, टमाटर के डैश होते हैं। टमाटर के क्या होते हैं? पौधे। तो उसे भी टिक लगाओ।
एंड लास्ट वन, टमाटर में छोटे छोटे डैश होते हैं। टमाटर में छोटे छोटे क्या होते हैं? बीज। डन। इतने सारे आंसर्स लिख लो ब्लैंक में। उसी तरह से सेकंड वन देखो, ये पिक्चर किसका है? दिवाली का। और यहाँ पर हेल्पिंग बॉक्स भी है। चलिए सोल्व करना शुरू कर दें। फर्स्ट वन, डैश दीपों का त्योहार है। दीपों का त्योहार कौन सा है? दिवाली। वो तो इजी है, यहाँ पर दिवाली पे टिक लगा कर यहाँ दिवाली लिख दो। दिवाली के दिन डैश जलाए जाते हैं। दिवाली के दिन हम क्या जलाते हैं? दीप। आपको पता है ना कि दिवाली के टाइम पे मम्मा घर के बाहर दिए जला के रखते हैं। हम लाइटिंग से डेकोरेशन भी करते हैं। हम्म। दिवाली के दिन सब डैश जलाते हैं। दिवाली के दिन और क्या जलाते हैं हम? पटाखे। आप लोग फोड़ते हो ना पटाखे। दिवाली के दिन सब नए डैश पहनते हैं। क्या पहनते हैं नए कपड़े? एंड लास्ट वन, दिवाली के दिन लक्ष्मी जी की डैश होती है। दिवाली के दिन हम क्या करते हैं? लक्ष्मी जी की पूजा, है ना? इजी। चलिए उसके बाद थर्ड वन किसका पिक्चर है ये? सेब। चलिए फर्स्ट ब्लैंक, सेब एक डैश है। सेब क्या है? फल है कि सब्जी है? यस, फल। सेब एक फल है। सेब का रंग डैश होता है। सेब का रंग कैसा होता है? लाल। सेब बहुत डैश होता है। सेब कैसा होता है? गुणकारी। गुणकारी मतलब हेल्दी। अगर हम एवरीडे सेब खाएंगे ना, एप्पल खाएंगे ना, तो हमारी हेल्थ बहुत अच्छी हो जाएगी। सेब डैश पर उगते हैं। सेब कहाँ उगते हैं? पेड़ पर। एंड लास्ट वन, सेब का स्वाद डैश होता है। कैसा होता है? खट्टा मीठा। सो, यहाँ पर अब हमारी प्रैक्टिस शीट ख़त्म होती है। आपको ये प्रैक्टिस शीट अच्छे से लर्न करनी है, इसके सारे आंसर्स फिल कर लेने हैं और एग्ज़ाम के लिए बहुत अच्छे से लर्न करना है। Okay, all the best for your exams. Have a nice day. Bye.